हेलो एंड welcome, एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है आपके और हमारे चैनल हेल्पर CUET preparation में। इस वीडियो में मैं यूनिवर्सिटी रिव्यू करने वाला हूं YBN university ranchi का, जो कि एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है और रांची में स्थित है। इस यूनिवर्सिटी का मैं इस वीडियो में रिव्यू करने वाला हूं। आपको बताऊंगा कि यहाँ पे कैसे एडमिशन होता है, कौन-कौन से कोर्सेस अवेलेबल हैं और यहाँ पे प्लेसमेंट का क्या रेट है, यानी कि किस कोर्स में और ओवरऑल प्लेसमेंट कैसा है। तो चलिए शुरू करते हैं YBN university ranchi का रिव्यू। हमेशा की तरह किसी भी यूनिवर्सिटी कॉलेज का रिव्यू करने से पहले मैं आपको दिखाता हूँ उससे जुड़ी हुई कुछ कैंपस फ़ोटो। तो आप देख सकते हैं ये है कुछ फ़ोटो। यहाँ पे ट्राइबल कॉलेज ऑफ नर्सिंग, इससे रिलेटेड एक कॉलेज है और यहाँ पे आप देख सकते हैं YBN university ranchi का एक कैंपस फ़ोटो, जो कि ये रांची शहर में स्थित है। आगे हम बात करें इस यूनिवर्सिटी के बारे में, तो इस यूनिवर्सिटी की स्थापना 2017 में हुई थी, यानी कि न्यूली एस्टेब्लिश यूनिवर्सिटी है। 2017 में रांची शहर में इसकी स्थापना हुई थी और जो एक प्राइवेट यूनिवर्सिटी है। यहाँ पे अप्रूव्ड है, यहाँ पे I N C government of Jharkhand, U G C, N C T E, P C I, हर जगह से इस यूनिवर्सिटी को अप्रूवल मिला हुआ है। कोर्सेज़ की अगर बात करें तो U G, P G, doctoral degree, diploma, certificate सभी प्रकार के यहाँ पे कोर्सेज होते हैं। आपका जो भी एप्लीकेशन होगा वो सब ऑनलाइन, ऑनलाइन ही होने वाला है। कोई भी एप्लीकेशन फॉर्म यहाँ पे ऑफलाइन साल 2023 से नहीं भरने वाला है। अगर हम बात करें यहाँ पे addmission process की, तो एडमिशन जितने भी यूजी कोर्सेज हैं यहाँ पे साल 2023 से यहाँ पे जितने कोर्सेज हैं यूजी के, उनमें एडमिशन CUET UG के मार्क्स पे होगा। अगर सीटें बचती हैं तो डायरेक्ट भी एडमिशन हो सकता है। यहाँ पे मैक्सिमम जो यूजी के कोर्सेज हैं उनमें आपका एडमिशन CUET UG के ही मार्क्स पे होगा। यहाँ पे अगर सुविधाओं की बात करें तो सभी स्टूडेंट को हॉस्टल, ट्रांसपोर्टेशन, क्लासेस वगैरह सभी प्रकार के जो प्रमुख सुविधाएं होती हैं वो सभी प्रकार के यहाँ पे आपको मिल जाएगी, जैसा कि आप लोग डिटेल देख सकते हैं। और email ID, official website, contact number आपके स्क्रीन पे शो हो रहे हैं और इसका स्क्रीनशॉट भी आप ले सकते हैं इसका रिसर्च करने के लिए। अगर हम यहाँ के यूनिवर्सिटी के कोर्सेज़ के बारे में बात करें विथ स्पेशलाइजेशन, तो आप देख सकते हैं बीएससी में कौन-कौन से स्पेशलाइजेशन है। अन्य कोर्सेज़ का भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे मैं स्क्रॉल करते जाऊँगा, आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे देख सकते हैं। अगर ज़्यादा ज़रूरत हुई तो इन सभी कोर्सेज़ के ऊपर भी एक डेडिकेटेड वीडियो भी बना दूंगा अगर आप चाहते हैं तो। यहाँ पे मैं एमबीए का स्पेशलाइजेशन दिखा रहा हूँ। एमबीए में finance, HR, retail marketing, IT, hotel and tourism वगैरह सभी प्रकार के ब्रांचेज आपको देखने को मिलेंगे। बीटेक में CSC, civil, biotechnology, agriculture, automobile सहित कुछ और ब्रांचेज यहाँ पे पढ़ाए जाते हैं। एमटेक की अगर बात करें तो एमटेक में भी आप देख सकते हैं power system, V L S I R T, environmental electronics and communication, electrical, civil, biotech and other branches का आप लोग नेम देख सकते हैं। अगर हम बात करें बी एम ए के, तो एलिजिबिलिटी इसका टेन प्लस टू है, जो कि एक इंटीग्रेटेड कोर्स है। M A M S W general की बात करें तो ग्रेजुएट इन एंड डिसिप्लिन, यहाँ पे M S W and M A के जितने भी जनरल कोर्सेज हैं उनमें किसी भी ग्रेजुएट का यहाँ पे एडमिशन होता है। यहाँ पे आप लोग फीस देख सकते हैं, अलग-अलग कोर्सेज का है। फीस डिटेल यहाँ पे जितना भी दिखाया जा रहा है वो साल 2022 है उससे पहले का है। जब भी आप साल 2023 है उसके बाद एडमिशन लेंगे तो फीस डिटेल एक बार ऑफिशियल वेबसाइट से अपने स्तर पे भी चेक करें। यहाँ पे फीस का डिटेल आप वेरी करता है हर ईयर वाइज ईयर, तो साल 2023 या 24 में कुछ और भी हो सकता है फीस का डिटेल। इस, इस इसके रिगार्डिंग जानकारी के लिए आप प्लीज़ एक बार ऑफिशियल वेबसाइट पे विजिट करें। यहाँ पे जो भी मैं इन्फॉर्मेशन दे रहा हूँ फीस के रिगार्डिंग वो साल 2022 या उससे पहले का है। अगर हम बात करें जो भी स्टूडेंट इनके यूनिवर्सिटी में पढ़ते हैं YBN university ranchi में, तो 10 में से 8.2 रेटिंग यहाँ पे स्टूडेंट ने दिया है, जिसे आप लोग एवरेज या बिलो एवरेज यूनिवर्सिटी कह सकते हैं। यहाँ पे टोटल 18 स्टूडेंट द्वारा रेटिंग किया गया है। अगर हम बात करें यहाँ के वीडियो के लास्ट में YBN university के प्लेसमेंट के बारे में, तो यहाँ पे हर प्रकार की स्टूडेंट को यहाँ पे यानी कि यहाँ प्लेसमेंट सेल भी है इस यूनिवर्सिटी के कैंपस में, और मॉक इंटरव्यू वगैरह भी कराया जाता है जिससे स्टूडेंट को प्लेसमेंट आसानी से मिल पाए। यहाँ पे अगर हम देखें टॉप कंपनी रिक्रूटर्स का नाम तो N I T T, T C S, Wipro, C T S, I B M, Infosys, Mahindra and Tata जैसी कंपनियाँ विजिट करती है और यहाँ के स्टूडेंट का प्लेसमेंट होता है। YBN university has 18 schools, name of which are given in the table below. इन सब स्कूल्स में आपका एडमिशन होगा और मैक्सिमम जो आपकी प्लेसमेंट होते हैं वो बीटेक में होंगे आपके school of computer science and IT में, और ज़्यादातर प्लेसमेंट इन्हीं दो कोर्सेज में होते हैं, मैनेजमेंट में और कॉमर्स में, और आईटी एंड कंप्यूटर साइंस में। तो इन्हीं कोर्सेज में इनके 80% छात्रों का प्लेसमेंट होता है। बाकी जो कोर्सेज है उनमें बहुत कम प्लेसमेंट है। अगर आगे हम बात करें प्लेसमेंट एक्सपीरियंस जो कि स्टूडेंट द्वारा दिया गया है यहाँ पे पढ़ने वालों का, तो जो बताया जा रहा है कि यहाँ पे एक बीसीए का स्टूडेंट है, उनका रिव्यू मैं आपके सामने दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पे दिखा बता रहे हैं वो कि got placed, I got a place package of 9.3 lakh, 9.3 lakh का इनको पैकेज मिला हुआ है। और अन्य कोर्सेज़ का भी मैंने पढ़ा, जैसे बीटेक, एमटेक और जो भी प्रोफेशनल कोर्सेज़ हैं, जो कि प्राइवेट यूनिवर्सिटी में मैक्सिमम जो स्टूडेंट होते हैं वो प्रोफेशनल कोर्सेज ही ऑप्ट करते हैं। तो उनमें अगर अब देखा जाए तो मेरे हिसाब से जो यहाँ पे रिव्यू लिखा गया है कुछ स्टूडेंट द्वारा, उनमें बताया गया है कि बहुत ज़्यादा स्टूडेंट को प्लेसमेंट मिल जाता है मैक्सिमम टू मैक्सिमम। और कुछ छात्र ऐसे भी यहाँ पे रिव्यू में लिख रहे थे कि यहाँ से पढ़ने के बाद लो पैकेज का प्लेसमेंट मिलने के कारण वो हायर स्टडीज़ के लिए भी जाते हैं या कोई अन्य गवर्नमेंट एग्ज़ाम का preparation भी करते हैं। तो ये रहा पूरा यूनिवर्सिटी का रिव्यू। आशा करता हूँ आपको जो यहाँ पे मैंने जानकारी दी है अपने नॉलेज के हिसाब से, अपने रिसर्च के हिसाब से, वो बिल्कुल सही है। अगर कोई यहाँ पे कोई कमी रहती है तो उसके लिए मैं आपसे माफ़ी माँगता हूँ। जहाँ तक मेरा उम्मीद है यहाँ पे जो भी मैंने आपको बातें बताई है वो ट्रस्टेड और ऑथेंटिक है। अगर कोई इसमें कमी रहती है तो इसके लिए मैं दोबारा आप सभी से माफ़ी चाहता हूँ। इस वीडियो को आपने लास्ट तक देखा, इस सभी के लिए आपका धन्यवाद। Thank you.